आप आगे बढ़ेंगे, हर कोई आपको रोकेगा, क्योंकि हम लोग जिस सोसाइटी में रजते हैं, वहां निगेटिविटी बहुंच जादा होती है, है ना, तो हर कोई, हर आदमी आपने बिस्टे को सेफ रखना चाहता है, उससे आपको आगे बढ़ना है, इसलिए आपको क पुलना पड़ेगे, क्योंकि अब सोसाइटी होगी एक्सपोज करने का, लेकिन इन पॉजिटिव सेंस, अभी मैं पिछले संदे कोई एक टॉप पैथोलोजिस्त, जिनकी एजाद सेविंटी येर्स है, उनका कोई डांस का बैक्ग्राउन नहीं है, उन्होंने पचास साल क अदे उमर में डांस सीखना सुरू किया था, उसके बाद उन्होंने आया में के बहुत सारे प्रोग्राइब जो इलोपैदी डॉक्टर्स का एक एसोसेशेशन उसमें ये डांस प्रोग्राम पर्टफॉर्म भी किया, उन्होंने बहुत सिंपल सीब्री बोली कि सबसे देखेगा नहीं जब आपको एक्स्पोजर नहीं होगा तो फिर रिटर्ण भी नहीं मिलेगा। फिर हमको पुरहन सुरू होती है कि हम इतना अच्छा जानते लिकर हमें कोई नहीं पूछ रहा। वास्तिता यह कि कभी हमें अपने आपको प्रेजेंट नहीं किया। जब मौका मिला तो हम पीछे हर गए अपनी जिजक की वज़ें से और जब हमें लगा हम कर सकते तो दूसरे ने पूछा नहीं क्योंकि एक और लेवी चेहरा बना हुआ हमाया पास था कि यह अच्छा बोलता है। मैं फच्छे उसको फिर बोला दिया, फिर वो बोलने लगा। तो बस मैं यही चाहओआ कि जो हम लोग इस और जुड़े हैं, एक लच्छ के साथ जुड़े हैं, हम सभी लोगों ने कलपना किये। हमने खुद भी कल्पना कि है, हमारे पैलेंट्स ने भी कल्पना कि है, हमारे पैलेंट्स ने भी हमारे लिए को सोचा हो लुँए. सब के अलग-अलग expectations हैं. हम जिस लक्ष से भी शुरू हैं, लक्ष यह नहीं होता है कि हमा अब्देश पर छौड़ जाओ, इतना भी हो सकता है मुझे यहां से गुण की जाना है। लक्ष छोटा और बड़ा हो यह मात्पून नहीं है। लक्ष को पाना यह जादा मात्पून है। उसको दीरे-दीरे कीए और रोज अपने आपको मोटिवेटेड रखिए। असफलताओं से लिए आज नहीं कल जो सबसे बड़ा हमारा और अब्सक्षन होता है किसी भी इल्सान की ग्रोथ का वो आलस से होता है। उस आलस को चोड़ते हुए हमनों को आगे बढ़ना चाहिए। एक बास प्रिप आप सभी लोगों को नबश के नागे शोता है।